भारत सरकान ने senior citizen card बनवाने का फैस्टा लिया था, हाँ, कुछ समय पहले भारत सरकान ने यह फैस्टा लिया था दुमुश्कर, 24 by 7, ताजा समाचारे 610 शुप के बंपाठु के जाना याने कोने शुब इच्छा, भालो वाशा, कुब भालो था कोन, stay tuned, all the best 24 by 7, ताजा समाचार के पाठकों के लिए मेरी तरफ से हार दिख शुप कामना है, 24 by 7, ताजा समाचारे 610 शुप के जाना याने कानक शुप है, 24 by 7, ताजा समाचारे 610 शुप के जाना चानक शुप है, 24 by 7, ताजा समाचारे 610 शुप के जाना चानक शुप है, 24 by 7, ताजा स बन ताजा समाचार दोस्तों आज हम बात करेंगे senior citizen card की देश में वेस्क नागरिकों की बरती हुई इनसंखया को देखते हुए भारत सरकान ने senior citizen card बनवाने का फैसला लिया था हाँ कुछ समय पहले भारत सरकान ने यह फैसला लिया था senior citizen card यानी वरिष्ट नागरिक card यहां की उम्र 60 साल से अधिक है और वे भारत के नागरिक हैं यहां राज्य सरकान ने भी यह फैसला लिया है और यह card उनके अधिकारिक पर जाकर पनवाय जा सकता है अब हम बात करेंगे इसके फाइदे की तो चलिए बताते हैं इसके फाइदे senior citizen card के मातम से वरिष्ट नागरिकों को railway के किराय में छूट दी जाती थी लेकिन अभी इस अधियात को बंद कर दिया गया है हलाकि अभी भी अलग से टिकेट काउंटर मुहिया करा जाता है इस card के मातम से senior citizen को हवाय यात्रा के टिकेट में भी छूट दी जाती है अन्य लो की दुलना में post office investment scheme में अधिक लाव और सुविधाय senior citizen को मिलती है सरकारी अस्पातालों में senior citizen को मुफ्त इलाज और अस्पातालों में छूट दर पर इलाज का लाब दिया जाता है senior citizen कार्ट धारकों को सरकारी कंपणी MTNL और BSL के ली आवेदन करने पर रेजिस्टरिन चार्ज में छूट और मंत्री रेंगल चार्ज में भी छूट मिलती है तो दोस्तो इतनी सारी सुविजार मिल रही है तो क्या आपने इस कार्ट को बनवा लिया है अगर नहीं तो हम आपको बताते हैं कि किस तरह से आप इस कार्ट को बना सकते हैं इस कार्ट को बनाने के लिए कई कागजात की जरूरत पर सकती है वो हम बताते हैं आयूप प्रमान के लिए प्रमान पत्र इसके लिए आपके पास पास्पोर्ट, पैन कार्ड, स्कूल छो़ने का प्रमान पत्र आदी दे सकते हैं निवास प्रमान पत्र के कागजात इसमें वैद दस्तावे जैसे राशन कार्ड, पास्पोर्ट, इलेक्शन कार्ड, बिजिली या फोन का बल जो भी आविदक के नाम से हैं वो दिया जा सकता है मेडिकल थोशना पत्र इसमें ब्लड रिपोर्ट, दवा और अलर्लरजी की रिपोर्ट देनी होती है पास्पोर्ट साइस पोटो इसके अलावा सम्मान दिश्टदार का मुबाइल नंबर अगर आप इतने सारे कागजाद अगर आप दे सकते हैं तो आसानी से आपका यह कार्ड 15 दिनों में बंकर आपके घर तक पहुच जाएगा और आप कई सारी सुविधाओं का लाब उठा सकते हैं यानि सरकार द्वारा दीजारी सविदाओं का लाब उटा सकते हैं अब हम बताते हैं कि किस तरीके से आप सरीजन कार्ड के लिए अपलाई कर सकते हैं इसके लिए आपको सरकारी वेबसाइट यानि आप जिस राज्य में हैं तो उस राज्य की आधिकारिक वेबसाइट पर आप जा सकते हैं जैसे ही आप इस साइट पर जाते हैं आपको न्यू रिजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा आपको आप जाएं और एक फॉर्म आपको दिखाई देगा जो स्क्रीन पर दिखाई दे रही है उस फॉर्म को आप भड़े और उसे ऑनलाइन सब्बिट कर दे 15 दिनों के भीतर यह कार्ट आपके घर तक पहुंच जाएगा इसके अलावा हम आपको दो टोलफी नंबर स्क्रीन पर मुहिया करवा रहे हैं स्क्रीन पर इन दो नंबर पर भी आप फोन करके पता लगा सकते हैं स्क्रीन पर यह नंबर आपको दिख रहा होगा तो दोस्तों यह थी आज के वीडियो फिर मिलेंगे अगले किसी वीडियो पर और अगर आपको कोई भी सुझाओ देनी हैं तो आप हमारे कमेंट सक्षन पर आकर कमेंट कर सकते हैं शुक्रिया फर मिलते हैं अब रोर केला में भी आर आर अगरवाल जूलर्स रिष्टा भरो सेका